फ्रेंड्स, आज सीखेंगे हम डिजाइनर स्लीव्स बनाना, जिसके लिए sleeves ले ली हैं और ये हमने डबल कलर का फैब्रिक लिया है। तीन से साढ़े तीन इंच का आप इसे ले सकती हैं। मैंने साढ़े तीन इंच का लिया है और ये हमने पट्टी ले ली है, जिसकी हमने लंबाई ली है छः इंच, जिसमें पाँच की तैयार हो गई है, फ्रिल के लिए ली है और ये कपड़ा लिया है जिसकी लंबाई भी पाँच इंच है और चौड़ाई नौ इंच है। तो आप देखते रहिएगा हम किस तरीके से डिजाइनर स्लीव्स बनाएंगे। तो जो हमने फ्रिल के लिए कपड़ा लिया है उसकी चौड़ाई है वो हमने लगभग तीस इंच ली है। तो हमने जो बाजू के लिए कपड़ा लेना है वो दो इंच कम लेना है, क्योंकि दो इंच की इसमें हम स्ट्रिप लगाएंगे। जहाँ पे भी आपका दो इंच कम करके साढ़े आठ आता है वहाँ पे आप निशान लगा लें, ठीक है। दो इंच हम इसलिए कम ले रहे हैं ताकि हम इसमें जो डिज़ाइन लगाएं, अगर डिज़ाइन भी लगाएंगे तो फिर हमारी sleeves बड़ी हो जाएगी। इस तरीके से नॉर्मल sleeves की तरह इसकी शेप दे लेंगे और हमारी जो फिटिंग है वो हमारी साढ़े छः इंच से सात इंच तक आप एक्स्ट्रा मार्जिन लेके इसके लिए कपड़ा ले लें। अब यहाँ से सेम कटिंग कर देंगे हम इसको। तो ये बाजू की जो कटिंग है वो हो गई है। अभी इसको जो हमारा ये फ्रंट से हमारा जो कर्व देते हैं उसके लिए गोलाई दे के और कटिंग कर देंगे। अब ये हमने एक पेपर ले लिया है, तो पेपर हमको इतना ही लंबा लेना है जितनी हमारे कपड़े की ये है लंबाई बाजू की की। अब हम इस तरीके से कमूरे बनाएंगे। देखिए पहले हम इनको ऐसे सिलाई से बना लेंगे इस तरीके से, और बनाने के बाद जितने भी हमारे कपड़े हैं सभी को हम एक जैसा बना के कम्प्लीटली तैयार कर लेंगे। तो आप इनको डबल कलर में भी बना सकती हो, एक कलर में भी बना सकती हो। वैसे मैंने इसको जो सलवार है वो रेड में है, तो मैंने इसको थोड़ा सा डबल कलर का कॉम्बिनेशन दिया है। तो इस तरीके से मैंने इसको ओपन कर लिया है बाजू को, ठीक है। अब ये पेपर है, इसके ऊपर मैं इस तरीके से इनको सिलाई कर दूंगी। ये देखिए बिल्कुल ऐसे थोड़ा सा आधा इंच चढ़ा के ऊपर रखना है, लेकिन ध्यान रखें जो कमूरे हम लगाएंगे वो एक दूसरे के आमने सामने होने चाहिए। वो मैं अभी आपको पता लग जाएगा किस तरीके से मैं बोल रही हूँ, क्योंकि अगर हम कोई भी काम कर रहे हैं सिलाई से रिलेटेड तो वो काम फिनिशिंग के साथ होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से लगाने को तो हम इसको डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, लेकिन उनमें इतनी फिनिशिंग नहीं आती है। देखिए इस तरीके से जो बराबर कमूरा हो उसी को उठाएं और उसी को लगाएं आप। तो यहाँ से मैं ऐसे इसको कम्प्लीटली लगा दूंगी। ये देखिए यहाँ तक लगाने के बाद अब मैं क्या करूँगी कि एक और लूँगी और इसको भी ऐसे ही लगा दूँगी नीचे तक। अब ये हमने लगा दिए हैं, जो एक्स्ट्रा है उसे हम बाद में कट करेंगे। तो अब हम फ्रिल बना लेते हैं, इसमें बॉक्स प्लेट डलेंगी इसी कपड़े की, तो मैं इसको ऐसे जोड़ लूँगी, एक साइड इधर और दूसरी साइड इधर जोड़ दूँगी। दोनों को जोड़ दिया है। अब इसका सेंटर निकालेंगे, ये सेंटर निकाल दिया। अब इसकी एक बॉक्स प्लेट डाल देंगे ऐसे, हल्की सी पाइपिंग के साथ डालेंगे ताकि हल्की सी पाइपिंग भी दिखाई दे ऐसे, और इसको हम पूरा ही सिलाई कर देंगे।
और अब इसकी साइड भी आप चाहें तो एक दो दो बॉक्स प्लेट डाल सकती हैं, वरना आप एक ही यहाँ पे रख सकती हैं। तो मैं इस तरीके से इसमें छोटी छोटी और प्लेट डाल दूँगी ताकि जो हमारे कपड़े की लंबाई है वो उतनी ही रहे जितनी कि हमें चाहिए, यानी कि जितनी हमारी sleeves की है। तो इधर डाल दी हैं, सेम मैं दूसरी साइड भी डाल दूँगी ऐसे ही। तो ये देखिए, ये भी हमारे डल के कम्प्लीटली तैयार हो गई हैं। तो यहाँ तक हो गया हमारा पूरा कंप्लीट। अभी हम क्या करेंगे कि इसको नीचे से जो इसका बॉटम होता है बाजू का, उसको भी मोड़ लेंगे। आप यहाँ पे कोई लेस वगैरह का भी इसमें यूज़ कर सकते हो, लेस से भी बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। अब मैं जो आ, मेरी कुर्ती में है लेस, उसको लगा दूँगी। अब यहाँ पे इसको ऐसे रखेंगे और सिलाई कर देंगे। ये देखिए, अब आपको समझ में आ गया होगा हमने बाजू में दो इंच कपड़ा किस लिए कम लिया था, क्योंकि दो इंच की हमने ये स्ट्रिप लगा दी इसके अंदर। अगर हम वो कपड़ा कम नहीं लेते तो फिर बाजू की जो लंबाई है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती। तो इसीलिए अगर आप अलग से इसमें डिज़ाइन लगा रहे हो तो आपको कपड़ा कम लेना है बाजू के लिए। तो हम दूसरी साइड से भी सेम जोड़ देंगे और ऊपर से इसको ऐसे बराबर कर देंगे। तो ये देखिए हो गई ना एकदम बराबर। अभी हमने जो फ्रिल बनाई थी उसको सेंटर से हम ऐसे निशान लगा लेंगे और जो हमने सेंटर किया था उस पर रख के और बस आधा इधर और आधा दूसरी साइड सिल लेंगे। तो जैसे मैंने आपको ये वाली sleeves बनानी बताई है, सेम मेथड से हम दूसरी sleeves बना लेंगे और धागे को यहाँ से कट कर देंगे। तो ये देखिए एक साइड से लग गई है। अब ये जो sleeves है ये हमारी बनने के बाद ऐसे आई है। पहले हम इसका पेपर हटा लेते हैं। पेपर हटाने के बाद फिर हम इसमें मोती लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ से पकड़ने के बाद एक आप इसके ऊपर भी टॉप स्टिच लगा लें ताकि ये कपड़ा अच्छे से जम जाए और लेस भी आप इसमें लगा सकती हो। तो यहाँ से देखिए मैंने पतली वाली लेस लगा ली है। अब मैंने ये बीट्स ले लिए हैं, आप इसमें मोती बटन जो भी मतलब आपके पास हो आप वो लगा लीजिए। तो दोनों को ऐसे पकड़ के और ऐसे अटैच कर देंगे सभी में। तो बाजू बन के तैयार है। मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का।